दोस्तों, आज के वीडियो में हम विटिलोगों पर बात करने वाले हैं विटिलोगों, जिसे की हम सफेद दाग के रूप में चानते हैं दरसल हमारी स्किन से रिलेटेट एक प्रॉब्लम है जिसमें स्किन के नेच्टरल कलर धीरे-धीरे कम होने लगते हैं और वाइट स्पोर्ट्स उनकी जगा लेने लग जाते हैं विटिलोगों पेशिंस के बॉड़ी पर वाइट स्पोर्ट्स, हाथ, पैर, होट, सिर्थ, आदी पर बड़ी ही आसानी से देखे जा सकते हैं अगर आपने विटिलोगों को जड़ से खत्म करने का जल्दी से कोई उपाई नहीं किया तो इसका लॉंग टर्म इफेक्ट आपके लिए बेहत बेहत खतरनाक हो सकता है जो कि आपकी शारिरिक समस्याओं को बहुत जादा बढ़ा सकता है अगर आप विटिलोगों की समस्या को दूर रखना चाहते हैं तो आपको अपने खान-पान का विशेश ध्यान रखना होगा और बहुत सारी चीजों से आपको परहेस करना होगा तो आज की विडियो में हम आपको विटिलोगों पेशंद को क्या खाना चाहिए और क्या नहीं इस पर ही चर्चा करेंगे साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि दही विटिलोगों पेशंद के लिए सही है या नहीं तो अगर आप भी इस तरह की समस्याओं से जूच रहे हैं या फिर चाहते हैं कि फ्यूचर में इस तरह की समस्याओं से बचे रहे तो आपके लिए वीडियो काफी जादा महतपूर्ण साबित हो सकती है इसलिए वीडियो को एंड तक देखें और अगर आपने अभी तक हमारे चानल कर्मा अरवेदा ल्यूकोजर्मा को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन को दबाना बिलकुल भी ना भूले ताकि इस तरह की इंफर्मेटिव वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँछते रहें तो आईए वीटि लोगों से जुरी कुछ इंपोर्टन बातों को चान लेते हैं दरसल वीटि लोगों की समस्या का मुख्य कारण है मेलनोसाइट्स नामक कोशिकाओं का नश्ठ होना मेलनोसाइट्स तवच्चा में रंग बनाने वाली कोशिकाओं को कहा जाता है जब किसी कारण से ये कोशिकाओं नश्ठ होने लगती है या फिर काम करना बंद कर देती हैं तो हमारी स्किन पर जगा-जगा सफेद दाग दिखाई देने लगते हैं आपको ये जानकर हिरानी होगी कि हम अपने खान-पान के आदितों में कुछ बदलाव करके विटलोगों की समस्या से खुद को बचा सकते हैं लेकिन कैसे आईए जानते हैं तो सबसे पहले अगर आप विटलोगों की समस्या से बचना चाहते हैं तो अपने आहार में एनिमल बेस्ट प्रोड़क्स को शामिल बिलकुल ना करें और प्लांट बेस्ट प्रोड़क्स को अप्टाएं साथ ही खटे पदार्थों के सेवन से बचें तो इसका सीधा सीधा मतलब यह होता है कि विटलोगों पेशन्स के लिए दही फाइदे मन नहीं हैं लेकिन अगर आप फिर भी दही का सेवन करना चाहते हैं तो एक बार अपने डॉक्तर से जरूर कंसल्ट करें इसके अलावा विटलोगों पेशन्स अपने देनिक आहार में ब्रॉक्ली, पालक, बीन्स, मेवा, लोबिया, गाजर और चुकंदर का जूस पपीता आदी का सेवन करें साथ ही विटलोगों पेशन्स मसालेदार वे तली भुनी चीजें प्रॉसेस फूड, अचार, अनार, टमाटर, गु को दूर रख सकते हैं, लेकिन आप किसी भी डायट को फॉलो करनी से पहले एक बाद डॉक्टर या फिर अपने एक अच्छे डायटीशन की सलहा सरूर ले ले ताकि आपके बिमारी की सही से चांच परक हो सके और आपको अपने डायट में और भी कई तरह के आप्शन्स मिल सके आज की वीडियो में बस इतना ही, लेकिन अगर आप विटि लोगो से रेलेटेट कुछ भी पूछना या जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, या फिर कर्मा आयूरवेदा से संपर कर सकते हैं, नमबर आपकी स्क्वीन पर मौजूद है, कर्मा आयूरवे कि अश्कार